आज सत्तर दिन की सर्माई ताइटिलात के बाद जब स्कूल खुल गए जब टीचिंग फैकल्टी को रिपोर्ट करना है स्कूल में तो आज के दिन का मनजर मैं आपको लाइव दे रहा हूँ इस टाइम खाग है सकंटरी से आप देख सकते हैं एक खुल्बसूरत वियू बरफ की एक चादर बनी हुई है हाला एक काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ा हमें भी यहां पहुंचने में क्यांके रोड पे बरफ तो हटाई गई थी लेकिन फिसलन की वज़ए से गाड़ियों का चलना काफी मुश्किल हो रहा था लेकिन अगर मैं कहूं अपने इनस्चूट की बाद तो हंड्रड परसंट टीचिंग फैकल्टी जो है ते है रिपोर्टिड तो दी इनस्चूट लेकिन इस टाइम का मनजर काफी खुबसूरत है निला गगन सफेद वरफ की चादर और यहां से आप इन खुबसूरत पहाड़ों का वियू ले सकते हैं कितना खुबसूरत मनजर है और जो डिफिकल्टी जिन मुश्किलात का सामना हमें करना पड़ा यहां आने में वो सारा कुछ हम बूल गए यह खुबसूरत मनजर कर यह हमारी हाइर सेकंड स्कूल की मैन बिल्डिंग इस पे आप देख सकते हैं कुब उतर बैठे हुए हैं और एक खुबसूरत मनजर बना हुआ है यह है बिल्डिंग नमबर टू और वो आडिटोरियम और यह कम्प्यूटर लेब यहां से यह है मैन ग्राउंड जिस पे बारफ की चादर इस वक्त जमी हुई है और यह हमारे दो फैकल्टी मेंबर्स मुश्ताक सहब और निसार सहब जो इस वक्त एंजॉय कर रहे हैं बारफ में अपनी ड्यूटी और वहां से वो खुबसूरत पहाड इनका एक बहुत ही खुबसूरत मनजर तो स्कूल खुलने क खुलने का जो फैसला अधिनिस्टेशन एक या इच्छा ही रहा है वहां के कुछ डिफिकल्टी तो फैस करनी पडी तेकन अफराद लो खुबसूरत पाराद यूटी प्रपूल आध रखुबसूरत पार जो आधा पारफूरत पारने की आधा यूटी तो इस वाद आधार